हाय गाइस, अगर आप बैंकिंग सेक्टर की तरफ इंक्लाइंड है और इंटरेस्ट रखते हो और अपना फ्यूचर देख रहे हो तो आप लोगों के लिए बहुत सुनहरा मौका है, क्योंकि अभी रिसेंटली SBI ने अपनी वैकेंसीज़ निकाली है for the post of clerk. जी हाँ, इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ उन तमाम चीज़ों के बारे में जो इम्पोर्टेंट है एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने से पहले। तो चलिए सबसे पहले मैं बात करता हूँ एप्लीकेशन डेट की। तो दोस्तों आज से that is twenty seventh of April से आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स खुल गए हैं। आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके फॉर्म फिल कर सकते हो। आगे मैं बात करने वाला हूँ आपसे एज एलिजिबिलिटी, एजुकेशनल एलिजिबिलिटी क्या है इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, एग्ज़ाम पैटर्न कैसा होगा और सैलरी क्या होगी। तो एप्लीकेशन डेट्स जो मैंने आपको बताई है कि आज से रिलीज़ हो गई है, ऑफिशियल खुल गए हैं, आप वेबसाइट पे जाके फॉर्म फिल कर सकते हो। लास्ट डेट की मैं बात करूँ तो 17 मई इसकी लास्ट डेट है, लेकिन आप लोगों को मेक श्योर करना है कि वेट ना करो लास्ट तक, क्योंकि बहुत बार नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से सर्वर डाउन हो जाता है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग फॉर्म फिल नहीं कर पाते। तो जैसे ही आपने ये वीडियो देखी, सारी ही इन्फॉर्मेशन जैसे ही आपको मिली, आप फटाफट अपने फॉर्म्स फिल कर देना। पेमेंट की लास्ट डेट भी 17 मई है। एग्जामिनेशन प्रीलिम्स का जो एग्ज़ाम होगा आपका that is phase 1, वो होगा आपका जून में बेसिकली, और जो मेंस होगा वो आपका होगा जुलाई में। तो अच्छे खासे 2 महीने हैं प्रीलिम्स में और 3 महीने हैं मेंस में, आप बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हो गाइस। अगर मैं एप्लीकेशन फ़ीस की बात करूँ तो एस सी, एस टी और आपका फिज़िकली हैंडीकैप जो है उनके लिए ज़ीरो रखी गई है, जबकि जनरल, ओबीसी और E W S economically weaker section जो है उनको 750 रुपये पे करने पड़ेंगे एप्लीकेशन को फिल करके सबमिट करने के लिए गाइस। तो ये होगी सारी डिटेल्स आपकी नॉर्मल सी डेट से रिलेटेड। अब अगर मैं बात करूँ एज एलिजिबिलिटी और एजुकेशनल एलिजिबिलिटी की, तो एज एलिजिबिलिटी की सबसे पहले मैं बात करूँ तो कम से कम आप 20 साल से ऊपर होने चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम 28 साल आपकी एज होनी चाहिए। तो in between you can say 20 to 28 apply कर सकते हैं अगर आप जनरल कैटेगरी से हो तो, या फिर अगर आप ओबीसी या फिर एससी एसटी रिजर्व किसी रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो एज़ पर गवर्नमेंट नॉर्म्स जो आपकी रिजर्वेशन है, जो आपको एक्सटेंशन दे रखा है या रिलैक्सेशन दे रखा है, आप उसके अकॉर्डिंग अप्लाई कर सकते हो। जो ओबीसी की है 3 साल और एससी एसटी की है दोस्तों 5 साल। ये हो गई आपकी एज एलिजिबिलिटी। अगर मैं बात करूँ अब आप लोगों से एजुकेशनल एलिजिबिलिटी की, तो you should be a graduate, या तो आप ग्रेजुएट होने चाहिए या फिर आपने फाइनल सेमेस्टर्स के एग्ज़ाम दे दिए हैं, आप रिज़ल्ट का वेट कर रहे हो। जी हाँ, अपीयरिंग स्टूडेंट्स जो फाइनल ईयर के हैं, जिन्होंने पेपर दे दिया है और एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि प्रीलिम्स के बाद that is जून के आसपास आपका रिज़ल्ट डिक्लेयर हो जाएगा फाइनल का, वो लोग अप, इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, बाकी लोग एलिजिबल नहीं हैं। अब मैं बात कर लेता हूँ एग्ज़ामिनेशन पैटर्न की कि किस तरीके से एग्ज़ामिनेशन पैटर्न आपका आएगा, किस तरीके से आपको प्रिपेयर करना है, और लास्ट में मैं बात करूँगा सैलरी की। तो अगर एग्ज़ामिनेशन पैटर्न की अगर मैं बात करूँ तो आपके दो फेजेज़ होंगे। पहला होगा आपका फ़ेज़ वन, जिसमें आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे न्यूमेरिकल एबिलिटी, रीजनिंग और इंग्लिश। एक घंटे का पेपर होगा, सौ मार्क्स का पेपर होगा और सौ क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। जैसे ही आप फ़ेज़ वन क्लियर कर लोगे, आपको देना होगा phase two examination. Phase two में आपसे पूछा जाएगा आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, रीजनिंग, आपका English, computer computer knowledge you can say, और जनरल एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस। आपका ये पेपर होगा टू आवर्स फोर्टी मिनट्स का, दो सौ नंबर का पेपर होगा। तो आपको मेक श्योर करना है कि आप बहुत अच्छे से तैयारी करो ताकि फ़र्स्ट अटेम्प्ट पे ही एग्ज़ाम क्लियर कर लो। फिर इसमें इंटरव्यू जैसा कुछ है नहीं, आपको इंटरव्यू नहीं देना है क्लर्कियल पोजीशन पे। लास्ट में आपका L P T that is language proficiency test होगा, वो बात की बात है, but important is phase one and phase two. अब बात करते हैं आपकी जो पोस्ट है उसके बारे में कि एक्चुअल में कितनी पोस्ट है। कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि पाँच हज़ार से कम है, कुछ बच्चे बोल रहे हैं पाँच हज़ार से ज़्यादा है। तो माना ये जा रहा है अप्रॉक्सीमेटली जो उन्होंने मेंशन करा है कि पाँच हज़ार से ज़्यादा पोस्ट है और हो सकता है ये बढ़ भी जाए अपडेट के अकॉर्डिंग, लेकिन अभी आप ये एक्सपेक्ट करो कि पाँच हज़ार से ज़्यादा आपकी पोस्ट अवेलेबल है। तो ये सारी चीज़ें हो गई। अब लास्ट जो बहुत ज़्यादा ल्यूक्रेटिव होती है वो होती है सैलरी। अब मैं अगर सैलरी की बात करूं तो मेरे कुछ काफ़ी नोन फ्रेंड्स जो हैं वो जो दो हज़ार बीस में लगे हैं, उनसे मैंने पूछा था कि तुम्हारी बेस सैलरी कितनी थी, क्या स्टार्टिंग सैलरी मिली थी, तो बत्तीस हज़ार सात सौ के आसपास उनको अपनी सैलरी मिली थी और ढाई हज़ार के आसपास उनको अलाउंसेज मिले थे। तो अप्रॉक्सीमेटली पैंतीस हज़ार के आसपास आपको स्टार्टिंग सैलरी मिलती है, जो कि बहुत बढ़िया है इनिशियल टाइम पे, और धीरे-धीरे आपके प्रमोशंस होंगे और उस हिसाब से आपकी सैलरी बढ़ती जाएगी। ये सारी बहुत ज़्यादा क्रिस्प इन्फॉर्मेशन मैंने दी है इस पर्टिकुलर वीडियो में। एडिशनली और डीप इन्फॉर्मेशन जानने के लिए मैंने नीचे आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक दे दिया है, आप वहां पर जाके देख सकते हो। इसके अलावा अगर आपको कोई और डाउट होता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालना, मैं कोशिश करूँगा हर एक बच्चे के डाउट्स क्लियर कर सकूँ। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि मैं ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके पास लाता रहूं और आप लोगों को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाता रहूं, ताकि आप लोग अगर गवर्नमेंट जॉब में घुसना चाहते हैं तो कोई भी वैकेंसी को छोड़े नहीं।